हेलो दोस्तों मैं सचन अरोडा एक बार फिर से आप सभी लोग का सवगत करता हूँ अरोडा एजुकेटर के इस ओफीशल पेटफॉर्म पे उमीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे और आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे एक बार फिर से IBPS RRB Clerk 2024 कम्प्यूटर के बेस्ट 40 कोशन्स पर 6 डेस, 6 टेस्ट वैसे ही कोशन्स जो एक्जाम में देखे जाते हैं IBPS RRB Clerk का लेविल कैसा होगा, किस प्रकार के कोशन्स पूछे जाएंगे अगर आप इन 40 कोशन्स को देखते हैं और इस सेशन को कम्प्लीट करते हैं तो आपको सारी के सारे कोशन्स यहां से मिलेंगे, लेकिन बस कितने अच्छे से आप कोशन्स की लैंग्विज को समझ पाएंगे और कितने जल्दी आप कोशन्स को कर पाएंगे, टाइमिंग प्लेज अ वेरी मेजर इशू, येस आप मानते हैं इस बात को IBPS, RRBPO में भी ये देखा गया, कि कोशन्स इतने मुश्किल नहीं थे, लेकिन टाइमिंग की वज़े से और कोशन्स लंबे-लंबे थे, इस वज़े से कैनिडेट्स को काफी डिफिकल्टी भी हुई, सारे कोशन्स को करने में, कुछ कैनिडेट्स सारे कोशन्स कर भी नहीं पाए, देखी नहीं पाए कि 40 कोशन्स थे कौन से, तो ये गलती मत करना, बहुत स्पीड में करना, अपने उपर कोशन्स रखना और सारे कोशन्स करके आना, क्योंकि कम्प्यूटर आप अच्छा कर सकते हैं, और यहाँ पर कैनिडेट्स 40 में से 35 प्लेस कोशन्स को बहुत पराम से सही कर लेते हैं, तो उमीद है कि आप भी करेंगे, डे 3, डे 1, डे 2, डे 3, सारे डे 1 और डे 2 आपे देखा, 80 कोशन्स अभी तक आप देख चुके हैं, जो कि बेस्ट हैं, क्लरक लेवल पे, आज फिर से 40 कोशन्स देखेंगे, और देखेंगे, कि आप कितना स्कोर कर पाते हैं, out of 40, कितना किया स्कोर, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा, येस, चैनल पर नए हो, तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा, let's get started, साथी साथ वो कैनिडिट्स, जो कि बेंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्सी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, रेलवे इग्जाम्स के लिए बेस्ट हो, बेसिक से एडवान्स लेवल तक हो, जिसमें वीडियोज हो, टॉपिक वाइस, जिसमें MCQs हो, टॉपिक वाइस, जिसमें मॉक टेस्ट हो, टॉपिक वाइस, अगर ऐसे किसी कोर्स की आप तलाश कर रहे हैं, जो कम्प्यूटर में आपको जीरो से hero बना दे ये है वो course जो की complete course है latest है 15th of March से start हुआ था अब ये आपको complete recorded format में मिल जाएगा सर कैसे join कर सकते हैं अरोडा educator application को install करिएगा Google Play Store या iOS Store की मदद से फिर इस course से आप connect कर सकते हैं किसी भी confusion के regarding दिये गए नंबर पे WhatsApp भी कर सकते हैं लिंक आपको description box में भी मिल जाएगा बिलकुल join कर लीजेगा और फिर computer को बढ़िया तरीके से topic wise पढ़िएगा येस तो let's get started आज के session में बात करेंगे हम लोग सबसे पहले उस question की जो की day 2 में मैंने आपको दिया था और कहा था कि ये important question भी है इसका answer बताना था आपको comment section में और आपने बताया भी speed of internet connection is measured in internet connection की गती को किसमें ना पा जाता है gigahertz, dpi, ppm, mbps या rpm और इसका correct answer था क्या mbps megabit per second कितने mbps की speed आ रही है यही तो हम लोग कहते हैं internet के case में तो correct answer है option 4 mbps megabit per second या gbps gigabit per second मैंने आपसे ये भी कहा था कि बाकी speeds भी मुझे बताईए gigahertz किसके लिए use होता है, dpi किसके लिए use होता है, ppm का इस्तमाल क्यों करते हैं और rpm का तो जड़ा एक बर देख लिजे क्या इन सबकी knowledge आपके पास है या नहीं have a look guys, processor की पूछी जाए कि speed of processor, speed of CPU या speed of microprocessor तो answer क्या होगा hertz, gigahertz भी हो सकता है, megahertz भी हो सकता है क्योंकि processor और CPU की speed को किस में आपा जाता है, hertz में, very good printer के resolution को किस में नापते हैं, printer के resolution का मतलब the quality of a printer, that is in dpi, dot per inches latest printer की बात करें, जैसे thermal, inkjet और laser printer या plotter, इनकी speed को नापते हैं, ppm, pages per minute में किस में, ppm, pages per minute में, latest printer और plotter दोनों के case में, internet की speed हो गई, mbps या सिर्फ bps भी हो सकता है, क्योंकि कई बार exam में आता है, modem की speed को किस में नापते हैं, तो answer क्या होगा, bit per second, या फिर mbps, तो modem की speed को भी bps में नापते हैं, bit per second में और internet की speed को mbps या kbps में measure करते हैं, megabit per second और kilobit per second, हना या gigabit per second, कुछ भी हो सकता है, bps होगा ही होगा, अब एक चीज़ और समझेगा, computer में small b का मतलब होता है bit, और capital b का मतलब होता है byte, ये difference याद रखिएगा, small में b लिखा हुआ है तो bit, और capital में b लिखा हुआ है तो byte, hard disk की speed को किस में measure करते हैं, rpm, revolutions per minute में, revolutions per minute में, पहला question आज के session का बताइएगा, name the recently launched Instagram text-based conversation app, क्योंकि latest technology से question आ रहे हैं, तो ये question बहुत ज़्यादा important है, बताइए, हाल ही में launch किये गए Instagram के, text अधारित वारतल आप आप का नाम बताइए, answer क्या होगा, Instagram द्वारा launch, बिल्कुल सही the correct answer is thread, यानि fourth option होगा, सही जवाब, that is thread, yes, next, dash does not need a host to replicate from one computer to another, and dash require host for spreading, dash को एक computer से दूसरे computer में प्रती लिपी बनाने के लिए, host की अवशक्ता नहीं होती, और dash को फैलने के लिए host की अवशक्ता होती है, that is called what, कौन सोतंत्र है, independent है, कौन dependent नहीं है, ये आपको पता होना चाहिए, तो आप बिल्कुल जानते हैं, does not need a host, जिसको किसी host, किसी server की requirement नहीं, वो है आपका warm, write once, read many, और जिसको host की requirement है, spread करने के लिए, वो है virus, यानि answer क्या होगा, पहले वाले में होगा warm, और दूसरे वाले में होगा virus, तो correct answer is option number two, जब कभी भी not दिया हो, does not अगर किसी के साथ में भी आ जाएगा, तो वो warm हो जाएगा, क्योंकि warm को किसी की जरूरत नहीं होती, ना इनसान की, ना किसी server की, ये अपने में सक्षम है काम करने के लिए, yes, next, dash need human action to replicate, and dash does not need human action to replicate, किसको requirement होती है, human action की, कि जब इनसान कोई action perform करे, trigger करे, तभी वो activate हो, और किसको requirement नहीं होती, human action की, अभी मैंने आपको बताया, not वाले case में हमेशा क्या आएगा, warm, और human action की क्यों dependent है, virus dependent है, तो पहले में क्या आजाएगा, virus need human action, and dash does not need human action, warm does not need human action, dash को दोराने के लिए मानवी क्रिया, कि अब शक्ता है, और dash को दोराने के लिए मानवी क्रिया कि अब शक्ता नहीं है, answer is what, पहले में virus, और दूसरे में warm, समझ में आ गया, तो not के case में हमेशा answer क्या होगा, warm, write once, read many, virus की full form क्या होती है, vital information resource, under seas, vital information resource, under seas, that is called virus, dash spreading speed is faster in computer, and dash spreading speed is slower, इन से question आएगा जरूर, क्योंकि virus और warm से question 100% आता है, thank you बोल दिजेगा, अगर same मिल गया तो, computer में dash फैलाने की गती तेज होती है, और dash फैलाने की गती धीमी होती है, कौन तेजी से फैलता है, और कौन धीमे धीमे फैलता है, वार्म तेजी से फैलता है, वार्म spreading speed is faster in computer, and virus spreading speed is slower, जबकि virus धीरे धीरे फैलता है, तो answer क्या होगा, पहले में होगा warm, और दूसरे में होगा virus, यानि fifth option is the right one, लगा दो answer, faster के case में हमेशा क्या होगा warm, और slower के case में हमेशा क्या होगा virus, next, which of the following is a popular open source office suit, क्या रहा, इन में से कौन सब बहुती popular open source office suit है, open source का मतलब जो free of cost है, जिसमें बदलाव भी कर सकते हैं, वो open source होता है, और open source से बहुत सारे question exam में बनते हैं, जैसे open source, सबसे पहला जो हमारा browser है, उसका नाम बताईए, name the first open source web browser, क्या होगा, very good, that is called mojila firefox, या सिर्फ firefox भी हो सकता है, यह पहला open source browser है, good, open source office suit की बात करें, यानि MS office का जो alternate है, और जो free of cost है, that is called libra office, क्या libra office कहीं given है, yes, fourth हो जाएगा correct जबाब, libra office जो package है, इसको किस company के द्वारा बनाया गया, यह भी याद रखिएगा, the document foundation, MS office किसने बनाया, Microsoft नहीं, लेकिन MS office क्या है, paid है, pre नहीं है, वो अलग बात है कि आपको अपने laptop के साथ, या अपने desktop या PC के साथ मिल गया हो, या अपने operating system के साथ मिल गया हो, या अपने pirated यूज कर लिया हो, लेकिन जो MS office है, वो paid है, जो free है, बिलकुल वो क्या है, libra office, रखेगा, next, which of the following is a popular open source programming language, मैंने कहाना कि open source बहुत important है, और यहां से कम से कम 2-3 question भी देखे जाते हैं, जरा बताईए कि popular open source programming language कौन सी है, नेम लिखित में से कौन सी एक लोगपरी है, open source programming भाशा है, web browser तो mozilla Firefox हो गया, जो आपने बताया, लेकिन programming language कौन सी है, python, java, c++, c sharp या visual basic, आपके पार की नजर और निर्मासो पर, the correct answer is python, यानि सही जवाब होगा python, जो की most popular language भी है, और एक ऐसी language भी है, जो free of cost है, और जिसमें changes भी possible है, editing भी possible है, that is called python, next, which organization is known for promoting, and supporting open source software development, ऐसा कौन सा संगठन है, जो open source software विकास को बढ़ावा देने, और समर्थन करने एक लिए जाना जाता है, क्या कोई ऐसी organization भी है, जिसको इसलिए point किया गया, कि ज़्यादा से ज़्यादा चीजें open source मार्केट में, ताकि लोग digital की तरफ बढ़ पाए, free of cost होगा, तो ज़्यादा तर लोग इसका इस्तमाल करेंगे, answer क्या होगा, IBM, Microsoft, GNU, Oracle या Sony, Sunny, Leone नहीं, that is Sony, क्या होगा answer, very good and the correct answer is, GNU, GNU नहीं Linux को open source करने पर मजबूर किया, इस organization का नाम क्या है, जो promote करती है open source software development, जिसने Mozilla Firefox को भी open source होने पर मजबूर किया, और pressurize किया, कि ऐसे कई software होने चाहिए, जो open source हो, चाहे वो python ही क्यों नहीं हो, and the answer is GNU, next, what is the most common open source operating system, सबसे आम open source operating system कौन सा है, जरह ये भी तो बताए, क्या कोई ऐसा operating system भी है, जो open source है, Linux, Android, Unix, Windows, या Mac operating system, क्या आता है, बताएंगे नहीं, बिल्कुल सही, the correct answer is Linux, क्या Android भी open source है, yes, Android भी तो Linux पर based है, तो Android भी open source है, और Linux भी open source है, क्या Unix open source है ना, क्या Windows नहीं, क्या Mac operating system, Macintosh जी नहीं, इसका मतलब जब Sir Linux भी है और Android भी है, और Android Linux पर ही based है, और common पूछ रहा है, तो answer क्या होगा Linux, Linux और Android में से अगर किसी एक को चुनना पड़े, तो answer क्या होगा, that is Linux, Android के कुछ ऐसे versions हैं, जो की paid है, कुछ ऐसे version है, जो की open source है, इसलिए Android को pure open source की category में नहीं रखते, इसलिए जो सही answer होगा, वो क्या होगा, Linux is the correct answer, developed in 1991, by Linus Torvald, किसने इसको develop किया, Mr. Linus Torvald ने, कब 1991 में, एक question और भी पूछते हैं, कि ऐसा कौन सा operating system है, जिसमें virus enter नहीं हो सकता, name that operating system in which, virus cannot be entered, again the correct answer is, Linux, और वाइरस cannot be entered, next, which open source web server software is widely used, to host the website, कौन सा open source web server software website को, host करने के लिए, व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, बताईएगा, open source server है, और इसका यूश्कियों करते हैं, website को, widely host करने के लिए, website को host करने के लिए, कई सारे server आते हैं, जैसे GoDaddy का नाम आपने सुना होगा, तो आपको बताना है, उस website, उस server का नाम, जो की open source web server को, क्या करता है, open source web server के तरीके से, use किया जाता है, IIS, Apache, NGINX, Tomcat, गया all of these, देखो जो सबसे famous है, जो सबसे famous है, वो है क्या, Apache का STTP server, जो open source है, क्या बाद, IIS भी open source है, partially but not fully, क्या Apache STTP server, पूरी तरीके से open source है, तो correct answer हो जाएगा, Apache का STTP server, Next, What is the open source alternative, to Microsoft Excel, for spreadsheet task, क्या MS Excel का कोई ऐसा alternative, available है, जो की क्या हो open source हो, spreadsheet कारियों के लिए, MS Excel का open source विकल्प क्या है, क्या MS Excel पेड है, हाँ, क्यूंकि अगर MS Office पेड होगा, तो MS Excel भी क्या होगा, पेड होगा, very good, तो इसका कोई ऐसा alternative, जो free of cost है, हाँ, Libra Office, लेकिन Libra Office में, MS Excel वाला काम करता कौन है, Libra Office Kelsey, तो correct answer होगा, option number one, that is Libra Office Kelsey, और सबसे पुराना, या सबसे पहला, spreadsheet package का नाम क्या है, VC Kelsey, और VC Kelsey क्या है, Libra Office Kelsey ही है, next, इन डैश रिलेशन्शिप, दा लिंक किस शेर्ड एकुली, बेट्वीन डिवाइसे इन नेट्वर्किंग, डैश संबंद में, नेट्वर्किंग में उपकरणों के बीच, लिंक समान रूप से साजा किया जाता है, बताई, ऐसा कौन सी रिलेशन्शिप है, नेट्वर्किंग के केस में, जिसमें लिंकिंग की जाती है, समान प्रकार के कम्प्यूटर्स में, एक समान प्रकार के कम्प्यूटर्स का मतलब, पियर टू पियर, अगर सारे कम्प्यूटर्स एकी तरीके के हैं, तो इसका मतलब सब आपस में दोस्त हैं और दोस्तों को क्या बोला जाता है इंगलिश में peer, peer to peer तो correct answer हो जाएगा what peer to peer clear है next Devices in a ring or mesh topology are usually configured in a dash relationship ring या mesh topology में device आम तोर पर किस संबंध में configure की जाती है ring और mesh की अगर बात करें तो आप जानते हैं ring topology किस पर based है tokens पर mesh topology क्या है एक ऐसी topology जो point to point connection बनाती है एक ऐसी topology जो सबसे reliable है और ring और mesh topology again peer to peer network पर based है क्योंकि यहाँ पर फिर से आप देख सकते हैं यह mesh topology तो है जहां हर एक computer एक दूसरे computer से connected है और ring में भी यही होता है तो correct answer क्या होगा एक बार फिर से peer to peer next which topology has multipoint connection किस topology में multipoint connection होते हैं और यह question तो आता ही आता है the most favorite question ring, bus, star, tree, mesh the correct answer is bus topology यह question उल्टा भी आता है कि bus topology में किस प्रकार का connection होता है तो आंसर होगा multipoint connection सर यह multipoint connection का मतलब एक wire एक cable और उससे कई सारे nodes connected है और इस कई सारे nodes को क्या बोला जाता है multipoint connection that is bus topology एक question और important है कि ऐसी कौन सी topology है जिसमें terminator का प्रयोग करते हैं name that topology in which terminator is used again the answer is bus topology terminator किसको बोलते हैं bus topology में जो दोनों सिरे होते हैं opening end and the closing end these both ends are called as terminator जिससे कि यह पता चले कि जो cable है उसकी शुरुवात किस से हुई तो एक terminator वहाँ लगा दिया जाता है उसका अंत कहां हो रहा है एक terminator वहाँ लगा दिया जाता है that is what we call terminators which describes the opening and closing of the cable next the topology which requires a central controller और hub is quite वह है topology जिसके लिए केंद्री नियंत्रक या hub की अवशक्ता होती हैं उसे क्या बोलते हैं तो hub का इस्तमाल किस topology में होता है आप जानते हैं किस में ring में bus में star में tree या mesh star topology is the correct answer जब कभी भी hub की बात की जाएगी तो हमेशा answer क्या होगा star topology और ये उल्टा भी आता है कि star topology में किस central device का use करते हैं या star topology में किस networking device का use करते हैं तो answer क्या होगा हब answer क्या होगा हब और क्या आप ये बात जानते हैं कि हब किस प्रकार की device है yes broadcasting device जो एक message को सभी पर भेज देती है हना broadcast कर देती है that is called broadcasting device a hub which is used in the star topology next topology होता क्या है the physical और logical connection of a computers over a network is called topology computers networking में किस प्रकार connect होंगे किसी को ही बोला जाता है क्या topology next the dash is an example of simplex device dash एक simplex device का उधारण है repeater walkie talkie keyboard telephone या all of these simplex का मतलब unidirectional in nature वो networking में जो सिर्फ एक ही direction पर unidirectional काम करे that is called simplex और simplex का जो सबसे बढ़िया example है वो क्या है keyboard monitor that is called a simplex device तो third हो जाएगा correct जवाब data travels only in one direction that is called simplex next what is the name of the Microsoft digital assistant Microsoft के digital assistant का नाम बताईए digital assistant हो virtual assistant हो बात एक ही है तो digital assistant का दूसरा नाम क्या है virtual assistant और यहां से दो question बनते ही बनते हैं जीए में भी बन सकते हैं और computer में भी देखेगा Microsoft का digital assistant क्या है Cortana यानि option number four is the right one लेकिन क्या Cortana अभी भी काम कर रहा है आपको याद होगा एक news आई है कि Microsoft ने Cortana को बंद कर दिया है और इसकी जगे पर जो इसने promote करना शुरू किया है Microsoft ने वो है co-pilot तो Cortana तो हो गया bye-bye और नया जो है that is called co-pilot तो Microsoft का जो digital assistant है पुराना वाला that is called Cortana और नया वाला that is called co-pilot तो अगर एक्जाम में ये question आए कि Microsoft का जो बंद कर दिया गया है digital assistant उसका नाम बताईए तो answer क्या होगा Cortana और जो नया आ गया है उसका नाम बताईए तो answer क्या होगा co-pilot या depend upon the options है ना जो भी question पूछें समझ में आ गया very good अच्छा अब bot की बात करे chatbot की बात करे virtual assistant की बात करे या digital assistant की बात करे तो कुछ बात याद रखिएगा क्या सबसे पहला जो chatbot है वो ELISA है the first chatbot is called ELISA open AI नाम की company ने जो chatbot बनाया है उसका नाम क्या है chat GPT chat GPT आप सबने नाम सुना है बहुत फेमास है chat GPT किस company के द्वारा बनाया गया open AI company के द्वारा गूगल का जो chatbot है या virtual assistant है उसका नाम बताईए गूगल का है BARD अब आ चुका है उसकी जगे पर जैमिनी तो पहले उसका नाम था BARD जिसका नाम change करके क्या कर दिया गया है जैमिनी याद रखिएगा Microsoft का पहले कौन सा था Cortana और अब नया कौन सा है Copilot येस Amazon की बात करें तो इसका virtual assistant या digital assistant कौन सा है Alexa Alexa किस company का है Amazon Samsung का virtual assistant या digital assistant कौन सा है Bixby Bixby किस company का है Samsung दोनों तरफ से याद रखिएगा और Apple company का virtual assistant या digital assistant कौन सा है तो answer है Siri जो कि अभी question पूछा भी गया Siri किस company का virtual assistant या digital assistant है तो answer है Apple ये याद रखने की requirement है Next Which programming language is best choice for development of AI AI के विकास के लिए artificial intelligence के विकास के लिए कौन सी programming भाशा सर्वोत्तम विकल्प है सबसे ज़्यादा किस language का use किया जाता है For the development of artificial intelligence What is artificial intelligence क्या होता है AI Making machines think like human Machines को human की तरीके से सोचने पर मजबूर करना यानि machines इंसानों के तरीके से सोचने लगे That is called artificial intelligence यही तो है AI तो AI के लिए सबसे best programming language कौन सी है Python Python is the correct answer First is the right one Next अब Python से दो चीजे और याद रखिएगा Python was invented कब इसको invent किया गया Late 1980s 1980s के दर्शक में The 1980s correct answer होगा और किसने Python बनाई ग्यूडो वैन रौसुम ये नाम है ग्यूडो वैन रौसुम तीन लोग नहीं है एक ही है नमस्कार अंकल जी कैसे हैं आप बढ़िया मजे में यही हैं वो जिन्होंने Python को develop किया जो इतनी famous है आज कल के time पर Next The first AI programming language was called पहली artificial intelligence programming भाशा केलाती है क्या Python, IPL, Lisp, machine language या नन अफ दीस First artificial intelligence programming language है Lisp जिसकी full form है Lisp Processing तो correct answer क्या हो जाएगा Lisp, Lisp Processing Lisp programming language is the first artificial intelligence programming language Languages तो बहुत सी है जो AI को support करती है Python भी है जो बहुत support करती है C++ भी है Java भी है, Java script भी है R भी है तो ऐसी बहुत सारी है जो AI को support करती है लेकिन पहली जो है वो क्या है Lisp, Lisp Processing Prolog भी है जो की बहुत use की जाती है Artificial Intelligence के लिए जिसकी full form होती है Programming in Logic, Prolog Next अच्छा अगर ये पूछें कि पहली high level language का नाम बताइए तो answer क्या होगा Name the first high level language Very good and the answer is Fortran Formula Translation पहली high level language और पहली scientific language That is called Fortran Next Which is not the commonly used programming language for AI AI के लिए आम तोर पर उप्योग की जाने वाली Programming भशा कौन सी नहीं है कौन सी है पहली तो आपने का list processing और कौन सी नहीं है तो answer है पर्ल ये नहीं है पर्ल is not used for the artificial intelligence AI के लिए पर्ल programming language का प्रयोग नहीं किया जाता और ये question भी बहुत important है याद रखिएगा Who is the father of artificial intelligence इतनी चर्चा अगर हम AI पर कर रहे हैं तो इसका मतलब AI important है और artificial intelligence के पापा कौन है ये भी आपको पता होना चाहिए कत्रिम बुद्धी के जनक artificial intelligence के पापा है जौन मैककार्थी जौन अबराहिम नहीं the correct answer is what ये अंकल जी that is called Mr. John मैककार्थी is known as the founder of artificial intelligence और ये question ऐसे भी पूछते हैं कि जौन मैककार्थी कौन है तो आप कह देंगे founder ये father of artificial intelligence AI next how many rows you can insert in a word document in maximum MS word में कितनी rows को insert किया जा सकता है maximum बताइए आप किसी word document में अधिक्तम कितनी पंक्तियां समलित कर सकते हैं दी करेक्ट आंसर एज 32767 32767 फोर्थ ओप्शन इस दी करेक्ट वर्ड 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 नेक्स्ट तू इंसर्ट चाल्ट इन MS एक्सल विच शॉर्टकट की इस यूज़्ट MS एक्सल में चाल्ट डालने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रेयोग करते हैं MS एक्सल में चाल्ट को इंसर्ट करने के लिए किस ऑप्शन का यूज़ करते हैं इंसर्ट टैब का वहां से चाल्ट को इंसर्ट कर सकते हैं क्या कोई फंक्शन की भी है येस F11 आप सब जानते हैं F11 is used for the इंसर्ट चाल्ट परपस देन MS एक्सल और F12 की मदद से Save as Dialog Box उपेन होता है लेकिन क्या इसके लावा भी कोई की है जिसकी मदद से हम चाल्ट को इंसर्ट करते हैं येस Alt प्लेस F1 आंसर क्या होगा Alt प्लेस F1 भी सही है पर अगर F11 दिया हो तो ये भी सही है समझ में आया अच्छा F2 का यूज क्यों करते हैं एक्सल में ये भी बताईए Why we use F2 in MS Excel Very good To edit a cell Cell को edit करने के लिए F2 का यूज करते हैं लेकिन क्या F2 का यूज File और Folder को Rename करने के लिए भी करते हैं Yes We use F2 to rename any file or a folder F3 का यूज Normally कब करते हैं बताईए Shift के साथ F3 का यूज करते हैं For change case purpose अगर हमें change case करना है तो shift के साथ F3 करेंगे Normal F3 का यूज हम लोग करते हैं किस purpose से जल्दी से बताईए Search करने के लिए Normally F3 is used for the search purpose F4 is used for which purpose To repeat the last action perform F4 का यूज ये कि बहुत important है ये तो पूछता ही पूछता है कि F4 का यूज क्यों करते हैं To repeat the last action perform Repeat last action perform करने के लिए किस function की का यूज करते हैं F4 Yes Next Title bar in MS Excel displays Name of the MS Excel में title bar किसका नाम परदर्शित करता है सोची Title bar मतलब सबसे उपर वाली बार इसमें क्या क्या होता है Minimize, Maximize, Close button और Workbook का नाम Book 1 के नाम से तो correct answer क्या होगा That is Workbook और Name क्या होता है By default Workbook का Book 1 Sheet का नाम पूछें की By default Sheet का नाम क्या होगा तो Sheet 1 एक Sheet होती है latest version में और इसका नाम क्या होगा Sheet 1 लेकिन MS Excel का जो file होती है उसका by default नाम क्या होता है Book 1 और इसे बोलते क्या है Workbook Workbook किसका collection है Worksheets का Very good In Assembly Language Symbols are used instead of binary code These symbols are called Assembly Language किस generation में आती है जलदी से बताई In which generation Assembly Language is used Second generation क्या Assembly Language Low Level Language है Yes Sir Assembly Language is called Low Level Language क्योंकि Low Level Languages में दो Languages आती है एक Machine और Binary और दूसरी Assembly Assembly Language में किसका यूज होता है Nymonics का क्या Nymonics गिवेन है Yes Option 1 is the correct answer Next What displays the content of active cell Cell की बात हो रही है What display the address of the active cell Name box And what display the content of the active cell Formula bar Very good Formula या function शुरू किस से होता है Equals to से और Excel शीट में Concatenate करने के जोडने के लिए Cells को किसका यूज करते है किस सिंबल का यूज करते है Ampersand का MS Excel में Cell Referencing के लिए किस सिंबल का यूज करते है Dollar का और Cell Referencing कितने तरीके की होती है Sir तीन तरीके की जैशरी राम आर ए एम Relative Absolute or Mixed Very Good Which of the following is not a valid Zoom Percentage in Excel निम लिखित में से कौन सा Excel में वैद जूम प्रतिशत नहीं है Excel में जो Maximum Zoom Percentage है वो कितना है 400 तक Yes Maximum 400 तक ही Zoom कर सकते है उसके बाद नहीं तो 400 के बाद क्या कुछ गिवन है हाँ 500 That is not possible तो correct answer हो जाएगा 500 is not possible Minimum कितना होता है Excel में 10% सभी में 10% होता है minimum Word, Excel और PowerPoint में By default सभी में कितना होता है 100% Word, Excel और PowerPoint में लेकिन Maximum के case में MS Word में 500 Excel और PowerPoint के case में 400% Very good Which of the following provides Reliable Communication Nimlicat में से कौन विश्वसनी संचार प्रदान करता है Reliable Communication का मतलब TICAO TICAO का मतलब TCP Transmission Control Protocol और Unreliable और Unreliable आ जाता कि इनमें से कौन सी Unreliable है तो आंसर क्या हो जाता IP या UDP User Datagram Protocol is Unreliable in nature But Fast TCP is Slow But Reliable या जो Reliable होगा वो थोड़ा से Slow होगा जो Not Reliable होगा वो Fast होगा Getting the point Next Which file is responsible to start MS PowerPoint MS PowerPoint शुरू करने के लिए कौन सी file जिम्मेदार है क्या shortcut है PowerPoint को open करने का PowerPoint.exe या PowerPoint भी बोल सकते हैं क्या PowerPoint given है Yes Option Second is the right answer तो PowerPoint.exe is the shortcut to open the PowerPoint file MS Word की file को open करने का shortcut क्या है WinWord.exe WinWord.exe Very good In MS Word 2021 To use the spelling and grammar option One has to click on the dash tab बहुत प्यारा question And within the dash group Click on spelling and grammar बताइए MS Word 2021 में वर्तनी और व्याकरण विकल्ब का उप्यो करने के लिए किस tab पर क्लिक करेंगे और डैश समूग के भीतर वर्तनी और व्याकरण पर क्लिक करना होगा तो हम जानते हैं कि Spelling और grammar की बात करें Thesaurus की बात करें या word count की बात करें Ctrl-Shift-G Word count इन सभी के लिए review tab का यूज करते हैं और review के अंदर क्या होता है proofing जिसमें हमें ये तीनों चीज़े देखने को मिलती है Spelling grammar Thesaurus और word count तो correct answer होगा review और proofing यानि second option is the right answer very good आप देख भी सकते हैं कि review tab में क्या-क्या मिलता है proofing के अंदर spelling and grammar Thesaurus और word count speech को option read aloud जो आप बोलेंगे वो लिख जाएगा accessibility check accessibility language comment क्या मिलता है जल्दी से बताईए view में number of views जितने given है वो मिलेंगे और इसके साथ में macros को option मिलेगा जो की बहुत पूछा जाता है macros जिसका काम क्या है repetitive task को record करना macros के लिए shortcut की क्या है जल्दी से बताईए very good alt plus f8 और macros में use होने वाली जो programming language है कितने टेज हैं आप VBA is the correct answer बहुत बढ़िया visual basic for application आगे बढ़ते हैं a single packet ओना data link is known as data link पर एकल packet को dash रूप में जाना जाता है data link layer कौन सी layer है OSI model में सर पहली physical है दूसरी data link है यानि second data link layer किस पर काम करती है बहुत बढ़िया mac address पर काम करती है लेयर की बात करें तो इसका काम क्या है error को control करना data link layer का सबसे important काम है और data link layer में data किस format में travel करेगा इसकी PDU क्या है इसकी protocol data unit क्या है that is frames क्या frame कहीं given है हाँ यानि second हो जाएगा correct जबाग physical layer में bits के format में data link layer में frames network layer में packet transport layer में segment और session presentation application layer में data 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 क्या बात है बेटा next what is pre-released software version called पूर्व release software संसकरण को क्या कहा जाता है software version जब release होता है तो क्या उससे पहले कुछ आता है तब उसको release किया जाता है yes और क्या आता है beta version क्या beta given है yes लगा दो answer तो कोई भी software release करने से पहले उसकी testing होती है and that testing version is called as beta version next what is the shortcut key for 1.5 line spacing in msword 2021 msword 2021 1.5 line spacing के लिए shortcut कुझी क्या है very good question और आएगा ही आएगा confirm है यह आएगा control plus 5 1.5 के लिए जो spacing use होती है वो क्या है one control plus 5 for 1.5 line spacing फिर से याद रखी control plus 5 for 1.5 line spacing और कितनी line spacing दी जा सकती है 1 inch by default जो होती है 1.15, 1.5, 2.0, 2.5, 3.0 next diameter of a compact disc cd और dvd ये किस में आती है optical disc के case में optical disc में cd, compact disc, dvd, digital versatile disc या blu-ray disc आती है blu-ray disc जो होती है उसकी capacity कितनी है कितना उसमें data store किया जा सकता है BRD के case में 25 GB per layer तो अगर dual layer की बात करें तो 50 GB data yes और cd की जो diameter है वो कितना है 12 cm यानि 12 cm is the right answer 12 cm भी option में हो सकता है लेकिन कई बार 12 cm नहीं होता 120 mm होता है यह हो जाएगा correct answer या 4.75 inch होती है तो यह हो जाएगा correct answer depend करेगा option में क्या given है 12 cm 120 mm या 4.75 inch these three is the correct answer cd, dvd या optical disk किस technology पर काम करती है pits and lands और यहाँ पर जो data store होता है वो किस format में laser के format में very good name the desktop database application that is part of MS office suit उस desktop database application का नाम बताई यह जो MS office suit का हिस्सा है MS access है यानि MS office में जो database application है वो क्या है RDBMS relational database management system और यह है कौन सी तो आप जानते हैं that is MS access very good अब MS access से दो question और बनते हैं इसके extension से कि पुराने वाले का extension क्या है और नए वाले का extension क्या है यह दोनों भी याद रखिये MS access का जो extension पुराने वाले वर्जन का मतलब 2003 या आप कह सकते हैं 2007 से पहले वाले वर्जन का जो extension है वो क्या है .mdb Microsoft database .mdb .mdb और नए वाले वर्जन यानि 2007 से लेकर उसके बाद वाले वर्जन का extension .accdb जहाँ पर ACC का मतलब है .access और .db का मतलब है database .access database .access database that is called .accdb और इन दोनों में से भी एक question जरूर आएगा या तो पुराने वाले का extension पूछ लेंगे या नए वाले का या पूछ लेंगे कि इन में से कौन से extension नहीं है तो old वाला दिया हो तो वो भी सही होगा और new वाला दिया हो तो ये भी सही होगा new question में दिया हो तो नीचे वाला old पूछेंगे तो उपर वाला depend upon the options very good control shift alt and windows are called dash keys control shift all और windows को dash कुँजी कहा जाता है वो keys जो अकेले use नहीं होती किसी दूसरे के साथ में मिलकर use होती है that are called modifier keys क्या modifier given है yes क्या control shift alt अकेले use होती है जी नहीं ये maximum case में या हर बार किसी ना किसी के साथ में use होती है और ऐसी keys जो किसी दूसरे के साथ में use होंगी that is called modifier keys clear है वो keys जिनमें sound produce होती है that is called toggle keys caps lock num lock scroll lock that is called toggle keys next which of the following device use the parallel transmission निमलिकित में से कौन सा उपकरण समानतर transmission को अपियोग करता है parallel transmission का यूज करता है mouse, keyboard, printer, light pen या all of these parallel के case में हमेशा answer क्या होगा printer parallel transmission, parallel port answer क्या होगा that is printer और serial के case में हमेशा answer क्या होगा input output devices serial transmission, serial port यानि input output devices जैसे mouse, keyboard ये सब next in microsoft powerpoint 2016 the default font name is dash and the default font size is dash ms powerpoint 2016 या किसी भी latest वाले वर्जन 2016, 2019, 2021 2016, 2019 2021 और 365 latest वाले सभी वर्जन के case में default font नाम क्या है और default font अकार क्या है the correct answer is Calibri light with 18 point Calibri light with 18 point in all new versions either it is 2007 either it is we can say जितने भी latest version है जैसे for example 2013 2013 2016 2019 2021 या 365 इन सभी के case में जो answer बनेगा वो क्या बनेगा Calibri light के साथ में 18 point that is the बले बले answer और ये question जरूर आता है यहाँ candidate answer क्या लगा कर आते पता है निया वर्जन देखकर Calibri के साथ में 11 point क्योंकि ऐसा ही होता है MS Word और Excel के case में Calibri के साथ में 11 ये नए वर्जन और पुराने वर्जन के case में Times New Roman के साथ 12 लेकिन PowerPoint का खेला अलग है यहाँ पर Calibri light के साथ में 18 point is the correct answer Next 1 GB is equals to dash byte 1 GB कितने bytes के बराबर है GB का मतलब billion 1 GB is equals to 1 billion byte means third option is the right one 1 TB 1 trillion byte के बराबर 1 MB million byte के बराबर और 1 GB billion byte के बराबर होता है Very good Next Press dash to move the next cell in row in MS Excel MS Excel में पंक्ती के अगले cell पर जाने के लिए किसका यूज़ करेंगे अगर cell में shift होना है तो किसका यूज़ करेंगे टैब का क्या टैब गिवन है Yes First option is the right one Next The space left between the margin and the start of a paragraph is called यह question तो आएगा ही आएगा Confirm है जरूर आता है यह question Margin और paragraph की शुरुवात के बीच छोड़ी गई जगे क्या किलाती है Margin को कहा जाता है indentation क्या indentation गिवन है हाँ तो correct answer is option number 3 that is indentation देख सकते हैं जो left side में छोड़ी गई left indentation right side में छोड़ी जाती right indentation तो the space left between the margin and the start of a paragraph paragraph को शुरू करने से पहले छोड़ी गई margin that is called indentation clear है तो 40 questions complete out of 40 कितना score किया कितने सही questions किये comment करके जरू बताईएगा और ये रहा question of the day जो कि आप जानते हैं कि अक्सर जो question of the day होता है वो हमेशा से important रहा है बताई which protocol is used to automatically assign TCP IP configuration information TCP IP configuration जानकारी को 140 रूप से निर्दिस्ट करने के लिए किस protocol का उपियों करते हैं options है DNS DHCP NetBios NetLink FTP या आता है बताएगे नहीं क्या होगा इसका correct answer अगर पता है तो जरू बताईए के comment section में देखना चाहता हूँ मैं भी कि आप कितनी चीजों को याद रख सकते हैं have a look session अगर पसंद आया हो तो like कर दीजेगा channel पर नए हो subscribe कर दीजेगा और चाहते हैं कोई ऐसा batch लेना जो कि भ्रमास्त रहो computer के point of view से सारे exams को clear करे join कर लीजेगा IBPS RRBPO clerk full computer course in which concept, MCQs, videos, PDF, mock test topic wise देखने को मिलेंगे clear है कोई confusion, कोई doubt है दिए गए नंबर पर whatsapp कर सकते हैं link आपको description box में ही मिल जाएगा application को install कर लीजेगा Google Play Store या iOS Store की मदद से कैसा लगा आपको आज का session confidence increase हो रहा है लग रहा है कि 40 के 40 question को तोड़ेंगे इस बार हाना और आप करते भी हैं talented हैं लेकिन घमण नहीं करते यही तो खास बात है आपमे आना you have skills pre cleared इतना आसान तो नहीं था किया न आपने तो आप कर सकते हैं have trust on you आप कुछ भी कर सकते हैं तो that's all for today guys बहुत जल मिलेंगे next 40 questions के साथ उमीद है इस session से आपने काफी कुछ revise किया होगा और काफी कुछ नया भी सीखने को मिला होगा bye bye and take care